जी हाँ, आज के दिन का सबको इंतजार था, 23 मई 2019 का, जब नतीजे घोषित होने थे और सुबह से ही जैसे जैसे रुझान आते गए और नतीजों तक एक बार फिर मोदी सरकार प्रचंड बहुमत के साथ उनकी सरकार बन रही है देश में और विपक्ष खेमे की उनके चेहरे पूरी तरह उतर गए हैं। वहाँ एक तरफ से क्या कहें कि शांति फैल गई है, मातम पसरा हुआ है, तो वहीं बीजेपी खेमे की जश्न की तैयारियां हैं। और आज जैसे ही नतीजों की तस्वीरें साफ होती गई और जैसे ही मोदी सरकार ने खुद बीजेपी ने 300 का आंकड़ा पार किया, ठीक 5 बजे के करीब पीएम मोदी और अमित शाह बीजेपी दफ्तर, दिल्ली के बीजेपी दफ्तर पहुंचे, जहां पे 25-30 हजारों तादाद में कार्यकर्ताओं ने उनका अभिनंदन किया और पीएम मोदी ने भी गर्मजोशी के साथ उन सब का शुक्रिया अदा किया और क्या कुछ कहा। लेकिन उससे पहले जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि आज पीएम मोदी जी ने अपने ट्विटर हैंडल से मैं भी चौकीदार हूँ, हाँ चौकीदार शब्द हटा लिया है। और आखिर क्यों लोगों से ये अपील की कि अब आप भी अपने ट्विटर हैंडल से चौकीदार हटा लीजिए, आइए जानते हैं त्यागी सर से। त्यागी जी क्या कहेंगे?
देखिए, चौकीदार से पहले मैं बता दूं कि पीएम मोदी ने वाराणसी से बड़ी जीत दर्ज की है। पिछली बार उन्होंने जो तीन लाख सत्तर हज़ार इकहत्तर हज़ार लगभग वोटों से जीत दर्ज की थी, इस बार वो मार्जिन बढ़ गया कविता, चार लाख उन्यासी हज़ार लगभग वोटों से जीत दर्ज की है। लेकिन पिछली बार के चुनाव में और इस चुनाव में एक फ़र्क था। पिछली बार केजरीवाल सामने थे, उस समय केजरीवाल का जो एक व्यक्तित्व था वो देश के लोगों के सामने एक ईमानदार नेता का था।
लेकिन उस वक्त भी उनकी जमानत जब्त हो गई थी।
हाँ, तो लेकिन नेता थे। अब इस बार कोई नेता मोदी के सामने ऐसा था नहीं। शालिनी यादव थी पहले आई, फिर तेज यादव, तेज प्रताप यादव आ गए, उनकी उनका रद्द हो गया, वो जो उन्होंने नामांकन रद्द हो गया।
नामांकन।
लेकिन अगर तेज प्रताप यादव मैदान में होते तो शायद कुछ तस्वीर हो सक, और हो सकती थी, क्योंकि शालिनी यादव पहले नामांकन तो उनका हो गया था, लेकिन उन्होंने तेज प्रताप यादव को अपना समर्थन दे दिया था। लेकिन उसके बाद में फिर मतलब इस सीट पे कोई ना बड़ा नेता आया, ना किसी ने प्रचार किया, कोई टक्कर नज़र नहीं आ रही थी शुरू से ही, तो इस वजह से भी ये जीत का मार्जिन। लेकिन फिर भी ये शुरू से ही था कि यूपी की सीट के अमेठी के साथ साथ गोरखपुर की सीट के साथ साथ मेरी नज़र इस सीट पे भी थी, क्योंकि गोरखपुर की सीट जहाँ सीएम की थी, यूपी के सीएम की, के एक साख दाव पे थी, और अमेठी में कांग्रेस की साख दाव पे है वो, जबकि जो नतीजे आ रहे हैं वो ये हैं कि स्मृति ईरानी वहाँ से राहुल गांधी को हरा चुकी हैं। तो ये एक बड़ा उलटफेर इस बार यूपी के इलेक्शन में हुआ है, चुनाव में हुआ है। मोदी की बहुत बड़ी जीत है। लेकिन चौकीदार की बात,
लेकिन इन सब के बाद वही मैं कह रही हूँ, इन सब के बीच पूरे चुनाव प्रचार में एक ही नारा गूंजा, मैं भी चौकीदार हूँ, और विपक्ष ने भी उसको पूरी तरह आड़े हाथ लिया। राहुल गांधी जहाँ जहाँ जाते थे यही कहते कि देश का चौकीदार चोर है, चोर है, चोर है, तमाम विपक्षी पार्टियों ने। लेकिन अब खुद पीएम मोदी ने अपने ट्विटर हैंडल से चौकीदार वर्ड क्यों हटा लिया?
देखिए कविता, मोदी ये जानते हैं कि देश के लोगों को क्या सुनना है। विपक्ष, राहुल गांधी कितने भी हमले करें, उन्होंने कित, कितने बहुत सारे हमले किए, लेकिन मोदी को पता है कि राहुल गांधी के उस आ, हमले का अटैक उनको वापस जवाब किस तरह से देना है, जनता को बुरा भी ना लगे और उनको जवाब दे दें। राहुल ने जब इस चुनाव प्रचार का शुरुआत की थी गुजरात से, गुजरात में उन्होंने सबसे पहले बोला था कि चौकीदार, लोगों ने बोला था, उनके समर्थकों ने चोर है, वहां से शब्द शुरू हुआ था चौकीदार। तो बीजेपी की जो रणनीति थी वो ये थी कि राहुल गांधी अगर चौकीदार शब्द से मोदी पर हमला कर रहे हैं तो उसका काउंटर अटैक किस तरह से किया जाए। उसके बाद में फिर बीजेपी ने अपने सोशल मीडिया पे ये फैलाना शुरू कर दिया कि चौकीदार को एक तरह से एक अभियान बनाया जाए कि किस तरह से ये एक चौकीदार शब्द बीजेपी के लिए पॉजिटिव में आए, जो राहुल गांधी नेगेटिव के तरीके से पेश करना चाह रहे थे। तो उस तरह से ये अभियान चला कि चौकीदार मैं हूं चौकीदार, सभी बीजेपी नेताओं ने चौकीदार मैं लिखना शुरू कर दिया अपने नाम के साथ आगे, बीजेपी कार्यकर्ताओं ने चौकीदार लिखना शुरू कर दिया, बीजेपी के जो समर्थक हैं देश भर में सबने चौकीदार लिखना शुरू कर दिया। तो ये एक शब्द एक कैंपेन बन गया पूरे देश में, और वो कैंपेन कहीं ना कहीं इस चौकीदार शब्द ने भी बीजेपी के लिए बड़ा वोट देने का काम किया है, लोगों में जनभावनाओं में बदलाव में इस शब्द ने बहुत बड़ा काम किया है,
या फिर यही कहें कि चौकीदार जो शब्द है वो लोगों की भावनाओं को उन्होंने वोट में, हाँ, भाव, लोगों की पीएम मोदी के प्रति जो भावनाएं हैं उनको वोटों में तब्दील करने का एक बड़ा काम किया।
दिल तक पहुंचा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सभी जगह मोदी बोलते थे कि हाँ मैं चौकीदार हूँ, मैं देश की रक्षा करूंगा, और जिस तरह से वो बयान देते थे अभी सर्जिकल स्ट्राइक के आसपास, तो उन्होंने ये बोला कि हाँ मैं चौकीदार हूँ, मैं देश की रक्षा करता हूँ। तो इस तरह से मोदी ने भी चौकीदार शब्द को जो एक उन पर हमला हुआ था उसको अपने पक्ष में कर लिया।
लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि आप मेरे दर्शकों को ये बताइए कि पीएम मोदी ने चौकीदार को लेकर अब क्या ट्वीट किया हाल ही।
हाँ, पीएम मोदी ने बोला है कि वक्त आ गया है कि चौकीदार की भावना को अगले स्तर तक ले जाएं। उन्होंने अपनी जनता को, क्योंकि अब वो मैंडेट आ चुका है, तो उन्होंने आगे के लिए जो पाँच साल है उनके लिए बोला, इस भावना को जिंदा रखते हुए हम भारत की प्रगति के लिए काम करना जारी रखेंगे। ट्विटर पर मेरे नाम से चौकीदार शब्द हटाया जा रहा है, लेकिन यह शब्द मेरा अभिन्न हिस्सा रहेगा। मोदी ने बोल दिया कि चौकीदार हमने शब्द हटा तो दिया है, लेकिन फिर भी ये जो शब्द है वो हमारे साथ रहेगा, कहीं ना कहीं हम इसकी तरह से काम करेंगे। मैं आप सभी से भी ये ऐसा ही करने का आग्रह करता हूँ। उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं से बोला कि आप भी सब लोग चौकीदार शब्द को अपने नाम के आगे से हटा लें और आगे के पाँच सालों के लिए काम करना शुरू कर दें। तो ये मोदी का ट्वीट था।
तो इसके अलावा मैं ये जानना चाहती हूँ कि आखिर क्यों अब ऐसे हालात हैं कि जो पीएम मोदी कह रहे हैं कि अब चौकीदार को हटा दिए दिया।
देखिए, ये जो चौकीदार शब्द का जो कैंपेन था वो 2014 के जो एक समय था जो अब पूरा हो चुका है 2019 में, उसके लिए था। समय आगे बढ़ गया है, अगली सरकार बनेगी, अगले मंत्री बनेंगे, अगला काम होगा सरकार में, तो पिछली बातों को छोड़ के आगे का काम नया शुरू करेंगे। क्योंकि कांग्रेस का ही एक इलेक्शन के चुनाव के समय में ये नारा था कि मोदी चौक, चौकीदार चोर है, तो उसको भुला देना, बीजेपी छोड़ देना चाहती है पीछे ही जो पिछली बातें हैं, आगे आगे बढ़ना चाहती है बीजेपी इसको लेकर।
चलिए अब बात आती है जश्न की, क्योंकि मिठाइयों से लेकर आतिशबाजी से लेकर गुलाल, जो हमने आज तस्वीरें देखी बीजेपी खेमे की तरफ से, वहाँ पे दफ्तरों में किस तरह का जितने भी कार्यालय हैं उनके दफ्तरों के बाहर समर्थकों की भीड़ लगी हुई थी, गुलाल हो गए, आतिशबाजी से लेकर लड्डू खिलाए जाए थे एक दूसरे को, मतलब पूरी तरह जश्न का एक माहौल था। और इस बीच जब पीएम मोदी दिल्ली के मुख्यालय पे पहुंचे, बीजेपी दफ्तर पे पहुंचे, तो वो तस्वीर अपने में एक ऐतिहासिक तस्वीर थी। वो तस्वीर हमें या उस तस्वीर ने हमें 2014 की मोदी सरकार की जीत की तस्वीर याद दिला दी।
और 2016 बीजेपी जो यूपी में बनी थी, जब योगी गवर्नमेंट बनी थी, तब भी एक ऐसा ही नज़ारा देखने को मिला था, क्योंकि यूपी की जीत बहुत बड़ी जीत होती है। आप विधानसभा के लिहाज से देख लो या लोकसभा के लिहाज से, लोकसभा के लिहाज से तो यूपी केंद्र की सत्ता का रास्ता ही यूपी से होकर जाता है। तो you, UP जिसका है, इसी यही तस्वीर आज दोबारा बीजेपी मुख्यालय में देखने को मिली। और यहाँ मोदी ने कई बातें बड़ी अच्छी बोली जो लोगों के दिलों, दरअसल मोदी में बोलने की एक काबिलियत है, वो जानते हैं कि देश की जनता तुमसे क्या सुनना चाहती है एज ए पीएम। तो उन्होंने बोला कि जिस दिल में हम, जिस दल में हम हैं, मोदी ने बोला जिस दल में हम हैं उसमें दिलदार लोग हैं। ये कार्यकर्ताओं में सिर्फ भाव ही भारत माता की जय और जय जयकार होना चाहिए। भाजपा की विशेषता है कि हम कभी दो सीटों पर आ गए थे, लेकिन कभी अपने मार्ग से विचलित नहीं हुए, आदर्शों को ओझल नहीं होने दिया, ना रुके ना थके और ना झुके, और दोबारा यात्रा कर आने उतार चढ़ाव आए। तो बीजेपी मतलब मोदी ने इस तरह से आने, अपने कार्यकर्ताओं को बोला कि हम बेशक कभी दो से शुरुआत की थी हमने, लेकिन आज प्रचंड बहुमत दो बार 300 के पार दो बार लगातार, अगर मैं बताऊं आपको कविता, तो आज़ादी के बाद से जवाहरलाल नेहरू ने कभी लगातार दो बार सरकार बनाई थी पूर्ण बहुमत के साथ।
300 के पार,
आज मोदी ने वो करिश्मा कर दिया है, तो ये बड़ी जीत है मोदी।
ये एक बहुत बड़ी ऐतिहासिक जीत है, क्योंकि दो सीटों से सीधा 300 के पार बीजेपी को बहुमत दिलाना पीएम मोदी के नेतृत्व में एक कहें कि अकल्पनीय जीत कह सकते हैं, ऐतिहासिक जीत कह सकते हैं हम इसे।
हम्म। हम्म, बिल्कुल ऐतिहासिक जीत है। और दूसरा उन्होंने बोला कि एनडीए के साथियों ने जो समर्थन दिया है, देखिए ये एक मोदी में खासियत है कि खुद मोदी अपने दम पे भी सरकार बना रहे हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने एनडीए को जो उनके साथ घटक दल हैं उनको भी उन्होंने भूला नहीं, उनकी भी बात रखी उन्होंने। उन्होंने बोला एनडीए के साथियों को समर्थन दिया है, मेहनत की है, मैं ज़रूर कहना चाहूँगा मेरा इसे मेरा वादा संकल्प समर्पण मानिए। आपने फिर से जो मुझे काम दिया है, आने वाले दिनों में मैं बद इरादे और बद नियत से कोई काम नहीं करूंगा। देखिए सबसे बड़ी बात है, कोई भी प्रधानमंत्री, पीएम मोदी पाँच साल प्रधानमंत्री रहे, कोई भी दाग उनके ऊपर नहीं लगा है। जैसे
किसी घोटाले का दाग नहीं लगा है, बल्कि हालांकि वो अलग बात है कि राहुल गांधी राफेल डील में मोदी सरकार ने कोई भ्रष्टाचार किया, उसका राग अलापते रहते, लेकिन आज तक साबित नहीं कर।
बेशक, हाँ बेशक घेरते रहे राहुल गांधी, लेकिन उसका कहीं नज़र नहीं आया, राफेल को मतलब साबित नहीं कर सकता, ना ही देश की जनता ने वो राहुल गांधी के जो आरोप थे उनको माना है, क्योंकि जिस तरह के जनादेश अभी मिला है, मुझे नहीं लगता कि राहुल गांधी का जो चौकीदार का जो नारा था और राफेल का जो मुद्दा था वो कहीं भी लोकसभा के इलेक्शन पे कहीं भी उसका असर पड़ता मुझे नज़र नहीं आता।
लेकिन अब बात आती है जो कि क्या कहें कि आज वो ऐतिहासिक दिन है कि बीजेपी के लिए खासकर गुड मॉर्निंग से लेकर good good afternoon, good evening, good ही गुड रहा आज का दिन। 23 मई 2019 ये वो ऐतिहासिक पल है जिसका इंतज़ार देश ने, ना सिर्फ आपने हमने बल्कि पूरे देश ने किया। सात चरणों की वोटिंग के बाद, जी हाँ, 11 अप्रैल से चली सात चरण की वोटिंग जब 19 मई को जाकर ख़त्म हुई, तब तक इस दिन का इंतज़ार था ये देखने के लिए कि देश की जनता आखिरकार किसको अपना जनादेश देती है। और एक बार फिर मोदी सरकार के सबका साथ सबका विकास को देखते हुए, पीएम मोदी की योजनाओं को देखते हुए, उनके काम को देखते हुए आखिरकार जनता ने उन्हें प्रचंड बहुमत दिया और अब उनकी पूरी प्रचंड बहुमत के साथ उनकी सरकार बनने जा रही है।